Hello everybody, welcome back to Quant Study. I am Mujasim Akhtar. जैसे कि आपको पता है, मैं आपका JKSSB CLASS IV की जो RECRUITMENT हो रही है उसके लिए इंग्लिश का पोर्शन कवर करवा रहा हूँ, जो कि टोटल 20 मार्क्स का है। उसमें से मैंने already articles, determiners, spellings complete करवा दिया है और synonyms and antonyms का पार्ट 1 भी करवा दिया है। तो आज हम पार्ट 2 पढ़ने वाले हैं। अच्छा, उससे पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि अगर आपने आर्टिकल्स, डिटरमाइनर्स, स्पेलिंग्स या फिर, अ, synonyms, antonyms का पार्ट 1 नहीं देखा है तो आप जब प्लेलिस्ट में जाएंगे वहाँ पर आप इंग्लिश की जो प्लेलिस्ट JKSSB CLASS IV के लिए बनी हुई है वहाँ पर आप मेरे सारे जो हैं लेक्चर्स देख सकते हैं पुराने। ये आर्टिकल्स, डिटरमाइनर्स, स्पेलिंग्स या synonyms, antonyms का पार्ट 1 आपको वहाँ से मिल जाएगा। तो आज हमने पढ़ना है synonyms and antonyms. अच्छा, उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe to channel to get the, uh, notifications. ठीक है, तो आज हमने पढ़ना क्या है, synonyms and antonyms. तो आपको पता है, जैसे कि मैं आपको क्वेश्चंस पूछता ही हूँ, तो इसमें भी आपको क्या करना है, you have to write the antonyms of, पहला क्या है एनकरेज, इसका एंटोनिम लिखना है। दूसरा है आर्टिफिशियल, इसका भी एंटोनिम लिखना है। तीसरा है रिपेल, इसका भी आर्टी ये एंटोनिम लिखना है। और चौथा है लायबिलिटी। इन चारों के आपने जो है कमेंट्स में आंसर देने हैं। आज जो है हम, आज हम synonyms थोड़ा इसमें डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो choose the word which is most similar in meaning, which means synonym to the words given in bold. Actually यहाँ पे बोल्ड में नहीं है, यहाँ पे सीधे वर्ड्स दिए हुए हैं ऊपर, तो इनके जो हैं आपने आंसर्स बताने हैं। ठीक है, तो पहला क्या है हमारे पास, ऑटोक्रेटिक। ऑटोक्रेटिक क्या होता है? ऑटोक्रेटिक होता है सेल्फ, अ, रूल, कोई एक बंदा वो मतलब एक रूल, अपना रूल बनाना चाहे, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं, ऑटोक्रेटिक। तो मतलब वो तो कोऑपरेटिव नहीं हो सकता, ठीक है, इंस्पिरेशनल भी उसको हम नहीं कह सकते, या चैरिटेबल भी हम उसको नहीं कह सकते। तो आप, आपके पास क्या है, ऑप्शन बी जो है करेक्ट हो जाएगा। डिक्टेटोरियल उसको कहते हैं हम, ऑटोक्रेटिक को हम डिक्टेटोरियल भी कहते हैं। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट बात करते हैं हमारे पास डेयरिंग। डेयरिंग क्या होता है? डेयरिंग होता है जिसमें हिम्मत बहुत होती है। ठीक है, तो ब्रिलियंट का मीनिंग कुछ अलग है, एनर्जेटिक का भी जो है वो एक्टिव टाइप बोल सकते हैं हम उसको। एंथोजियास्टिक भी नहीं कह सकते हम उसको। एंथोजियास्टिक होता है जो किसी काम को करने के लिए बहुत मतलब कंटिन्यूटी रखता है, उसको हम एंथोजियास्टिक कह सकते हैं। लेकिन ऑप्शन डी क्या है हमारे पास? करेजियस। करेजियस क्या होता है? हिम्मत वाला। डेयरिंग भी क्या होता है? हिम्मत वाला। इट मीन्स हमारे पास कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? Option D. Okay, so let's move to the next slide, that is demonstrate. ठीक है, डेमोन्स्ट्रेट का मतलब क्या होता है? किस मतलब कुछ चीज़ जो है शो करना कहीं पे, ठीक है, दिखाना कहीं पे, मतलब जैसे हम डेमो बोलते हैं ना, डेमो दो थोड़ा सा अपना, तो हम क्या करते हैं, शो करते हैं अपने आप को वहाँ पे। तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन ए क्या है? रेम रेमॉन्स्ट्रेट। ठीक है, तो रेमॉन्स्ट्रेट का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता। दूसरा क्या है हमारे पास? शो है। ठीक है, तो शो हमारा करेक्ट है, जैसे मैं आपको बताया कुछ दिखाना, ठीक है। तो विटनेस, कंप्लेन, इनमें से कोई नहीं आएगा, मतलब ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं डेलिब्रेट। डेलिब्रेट का मीनिंग बताना है आपने। डेलिब्रेट होता है, पहले बता दूं कि कोई चीज़ जानबूझकर करना, ठीक है। तो पर्पसलेस क्या होता है? पर्पसलेस तो नहीं आएगा क्योंकि पर्पसलेस मतलब होता है किसी पर्पस के बिना करना किसी चीज़ को। तो परपीट्रेट भी नहीं है, इंटरवेंशन भी नहीं है, और ऑप्शन जो है आपका सी करेक्ट हो जाएगा, किसी चीज़ को जानबूझ कर करना, विच मीन्स इंटेंशनली करना। तो मतलब इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? इंटेंशनल। ठीक है, सिंपल है बहुत। उसके बाद बात करते हैं डेफर। डेफर पता क्या होता है? डेफर होता है किसी चीज़ को मतलब आ, कहीं पे आप किसी चीज़ को पोस्टपोन करना। जैसे मान लो कि आपके एग्ज़ाम आज थे तो आप वो किसी और दिन के लिए चले गए, तो उसको हम डेफरिंग बोलते हैं, मतलब उसको डेफर करना बोलते हैं, ठीक है, जिसको हम और नाम से जानते हैं जिसका नाम है पोस्टपोन। ठीक है, तो मतलब इसका करेक्ट कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा करेक्ट। नेक्स्ट बात करते हैं सेवर। सेवर उसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है सेवर का आपने पढ़ा होगा ना, तो ये फ्लेवर होता है, ना तो ये सोर होता है, ना तो ये कोई प्रोटेक्टर। अब सेवियर होता, सेवियर अलग बात है और ये जो वर्ड है ये अलग बात है। सेवियर होता है प्रोटेक्टर, लेकिन ये सेवर है, ठीक है। तो यहाँ पर टेस्ट होता है इसका मतलब, ठीक है, मतलब ये वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ओके, सिमिलरली हम नेक्स्ट पे चलते हैं। रिवेल्ड। रिवेल्ड क्या होता है? किसी चीज़ को रिवेल करना क्या होता है? किसी चीज़ को कंपेयर करना या किसी चीज़ को कंपी कंपीट करना, ठीक है। मतलब कंपीट करना हो सकता है, ठीक है, या फिर कंपेयर करना। तो यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन क्या है? पहला हेट्रेड, मतलब ये रॉन्ग है। रिवाइज्ड है यहाँ पे, ये भी रॉन्ग है। तो कंपीटेड है यहाँ पे, this will be the correct answer. Okay, चलो नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर एट क्या है हमारे पास? ट्रिमिंग। अब ट्रिमिंग का मतलब क्या होता है? स्किमिंग तो नहीं होता, अरेंजिंग तो नहीं होता, प्लानिंग भी नहीं होता। तो इसका मतलब ट्रिमिंग का मतलब क्या होता है? ट्रिम करते हैं ना हम, मतलब मान लीजिए बालों को हम ट्रिमिंग करते हैं, ट्रिमर यूज़ करते हैं, तो सिंपली वहाँ से भी आप पता लगा सकते हैं कि ट्रिमिंग का मतलब क्या है। तो ट्रिमिंग का मतलब सिंपली क्या है? कटिंग है, प्लानिंग नहीं, अरेंजिंग नहीं, स्किमिंग नहीं। तो ट्रिमिंग मीन्स कटिंग। ओके, चलो नेक्स्ट बात करते हैं हम पेस्टर। पेस्टर होता है किसी बंदे को ट्रबल में लेके आना। तो किसी बंदे को ट्रबल में लेके आने को हम और क्या बोलते हैं? किसी बंदे को ट्रबल में लाने के लिए हम एनॉय भी बोलते हैं। ना तो इंसेक्ट आएगा, ना तो अपसेट आएगा, ना तो पेस्ट और ना तो नन ऑफ दीज। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा करेक्ट? हमारे पास ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, दैट इज एनॉय। ओके, अच्छा नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं हम डिस्पैरिटी की। डिस्पैरिटी की मतलब, मतलब क्या होता है? डिस्पैरिटी का मतलब होता है मतलब, चीज़ों को डिफ्रेंशिएट करना। मतलब मान लो आपने किसी चीज़ को डिस्पेयर किया, मतलब आपने उस चीज़ को डिफ्रेंशिएट किया, आपने उस चीज़ का डिफरेंस बताया। तो हमारे पास ऑप्शंस क्या हैं? डिसएमिनेट, नो, डिफरेंस है हमारे पास, this will be the right answer. Okay, and after that discord, this will not be the right answer, difficulty भी नहीं, तो which means correct answer for disparity will be difference. Okay, so मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। तो thank you very much for watching the video. I will see you in the next video.